फ्रेंड्स, kaise ho aap sab? I hope आप अच्छे होंगे। तो आज की जो मैं video लेकर आई हूँ उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपका जो डेली बेस मेकअप है आप उसमें किट में क्या-क्या रख सकते हैं और किस तरीके का सामान आपको, कौन सी क्वालिटी का सामान आपकी जो makeup kit है उसके अंदर होना चाहिए और बहुत, जो आपकी रेंज में है वो भी होना चाहिए और कंपनी का भी, और अच्छा प्रोडक्ट क्योंकि यूज़ करना चाहिए हमें। अगर हम लोकल प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन के ऊपर भी इसका इफ़ेक्ट ज़रूर पड़ता है। तो इसीलिए जब भी makeup kit तैयार करें तो उसी के से रिलेटेड मैं आपको सामान दिखा रही हूँ कि किस तरीके से आप एक मेक नॉर्मल ही मेकअप सामान लेकर एक बहुत अच्छा एक makeup kit तैयार कर सकते हैं और उसमें कुछ ज़्यादा हैवी सामान भी रखने की ज़रूरत नहीं है, उसी से आपका पूरा बेस मेकअप पूरा तैयार हो जाता है। तो मुझे बताना ज़रूर, और चलिए बताती हूँ आपको कि आपको इसमें लेना क्या था। ये मेकअप का किट है जो मैंने आपको दिखाया है, वो आपको कैसा लगा कमेंट करना ज़रूर। और मेरे, मेरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और video अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video कि आपने इसमें लेना क्या क्या है।
तो ये देखिए, ये मेरी है makeup kit. तो इसमें आपको दिखा देती हूँ कि आपने क्या-क्या रखना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये हमारा नेल्स रिमूवर है, तो ये पैड ज़रूर होने चाहिए क्योंकि अगर हम कहीं ऐसे जगह फंस जाते हैं कि हमें रिमूव करनी हो अपनी नेल पेंट तो उसके काम आते हैं। और ये रबर बैंड, तो रबर बैंड तो नॉर्मली होना ही चाहिए। और ये हमारी जो है lipstic शेड है, lipstic शेड आपके पास चार पांच तरीके के ज़रूर होने चाहिए। अगर आप कोई ड्रेस पहनते हैं अगर उसका मैचिंग नहीं मिल रहा है तो आप इसको कंट्रास्ट में मिक्सिंग करके भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये भी मेरा दूसरा lipstick शेड ही है। और ये भी है मेरा, देखिए एक कलर ये है, तो ये भी मेरा lipstick शेड है। तो lipstick ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि अगर आप ड्रेस ये नहीं है तो। और देखिए, और ये मेरा थोड़ा पार्लर का काम है तो मैं थोड़ा सा ये साथ में अपना लेके चलती हूँ। अगर आपके, आपको ज़रूरत नहीं है तो आप उसको लेना ज़रूरी नहीं है। और ये हमारी आईब्रो पेंसिल, और ये इसमें आगे कॉम लगी हुई होती है ताकि हम अपनी आईब्रो को कॉम भी कर सकें, तो ये भी हमारे पास होनी चाहिए। और ये हमारे नेल पेंट, नेल पेंट में भी आप दो तीन शेड रख सकते हैं। तो ये दो शेड और, और भी दिखाती हूँ, उसमें दो एक शेड और है जो मैंने रखा हुआ। और ये मेरा Hudabeauty का जो हमारा स्किन मॉइस्चराइजिंग वाला जो फेस पाउडर होता है ये वही है और बहुत अच्छा काम करता है। ये स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करता है और इसको अप्लाई करने के बाद आपको एकदम पसीना भी नहीं आता और बहुत जो इसका रिज़ल्ट है काफ़ी अच्छा है। तो आपको ये सब अपनी, अपनी makeup kit में रखना चाहिए। और ये देखिए, मैं आई लैशेज़ भी आपको भी दिखाती हूँ। ये मैंने लेकर रखे हुए हैं कि अगर आप हम लगा सके इसको। तो ये देखिए, ये भी मेरा lipstick का ही शेड है।
तो ये लिपस्टिक इसलिए होनी चाहिए कि आपको मैंने बताया कि कॉम्बिनेशन जल्दी से मिल नहीं पाते हैं, तो वो मिक्स करके एडजस्ट कर सकते हैं। और ये मेरा eye shadow, sorry eye lashes, और ये मेरी नेल पेंट, और ये मेरा लिक्विड लाइनर है। तो अगर आपके पास सूखा नहीं है, आप जो पेन वाला आता है वो नहीं है, तो आप ये लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हर किसी को नहीं आता। और ये मेरी सिंपल लिपस्टिक है। और ये हमारी ओले की जो क्रीम है नेचुरल वाइट, तो ये वो है। और ये भी मैं रख लेती हूँ, लगाती हूँ अगर इमरजेंसी में अगर मैं अपनी कोई और भूल जाती हूँ सामान तब, तो इसलिए होनी चाहिए आपकी किट में। तो ये मेरा ये देखिए एक और जो लिपस्टिक शेड है वो है, क्योंकि दरअसल हम जो भी यूज़ करते हैं जिसका मतलब कि शेड, तो अगर वो मिक्सिंग करके हम एडजस्ट कर कर, कर सकते हैं उसको अगर हमें लगाना है तो। तो और ये मेरे बिंदी के पत्ते भी हैं जो मैंने रखे हुए हैं। और ये इमरजेंसी के लिए जो ये हमारे हैं शैम्पू, ये भी मैंने अपने इसमें रखे हुए हैं, खादी कंपनी के हैं ये। तो ये भी दो ये हैं और एक जो कंडीशनर है मेरे पास ये भी पड़ा हुआ है इसके अंदर। तो ये सब चीज़ें आपकी नॉर्मली makeup kit के अंदर होनी चाहिए। तो ये देखिए ये मेरा पेन वाला लाइनर है, देखती हूँ अभी जो हम यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि दिक्कत अगर लिक्विड है तो आपको लगाने में दिक्कत होती है, पेन वाले से आप आसानी से लगा सकते हैं। और ये मेरे इयरिंग, तो ये इयरिंग भी मैं ये makeup kit के अंदर ही डालकर रखती हूँ रखती हूँ ताकि जो हमारी makeup kit का लुक है वो थोड़ा सा बना भी रहे। और ये मेरा, ये देखिए अगर आपके पास बेबी है तो आप ये भी रख सकते हैं इसके, क्योंकि बेबी को ये है हेयर बैंड की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, थोड़ी फंक्शन वगैरह हो तो उसके लिए। और ये मेरे नेल पेंट, और ये हमारा जो है देखिए गम है आई लैशेज़ का, और ये ये मेरा लैक्मे का काजल, और ये काजल भी आपके पास होना चाहिए। अगर आप कोई और सा यूज़ करते हैं तो आप वो भी रख सकते हैं, क्योंकि काजल सबकी अपनी पसंद के होते हैं। और ये मेरा देखिए, और, और ये देख सकते हैं ये पिने भी आपके पास होनी चाहिए। तो मुझे बताना ज़रूर कि आपको ये मेरी किट कैसी लगी। तो।